पब्लिक टीवी आपकी आवाद गुरुवार को चोहितरमा गरतंत्र दूमधाम के साथ पूरे देश में मनाया गया नगर निगम मुरदवाद के द्वारा भी टाउन हाले सित कारले पर जंडा रोहन किया गया और सम्मानित किया गया इस दौरान नगर निगम ने उतकरष्ट कारे करने वाले सबी करमचारियों को सम्मानित किया नगर निगम के विबिन कारे युजनाय बताई तो वही उन्होंने कहा कि हमें अपनी नाकामी को छोपाना नहीं है बलकि आज के युवा इसके बिलकुल विप्रीद कारे करके नाकामी को दूर करे नगरायक्ट और समस्तर टीम के द्वारा कमबलों का भी वित्रण किया गया य saat कि ढ보ना को यह संसे आपना करें अफिया रार नहीं थानूंगा थी दिदय करें हा दो नहीं स्वानुगा हा आज नहीं कि काल के कपाल पर लिखता बिठाता हूँ काल के कपाल पर लिखता बिटाता हूं मैं गीद मैं आगाता हूं आदर ने अटल भ्यारी बाजपेली की इन पंक्तियों में सब कुछ समाहिए जो काल के कपाल पर लिखने का साहस रखता है केवल और केवल वही नया गीदा सकता है कि बहुत सारी बाते हूं बहुत सारी चीज़े हूं आज हमारा गणतत्र देवस है अभी एक रोज पूर्व हमने अपने प्यारे प्रदेश कुछत्तर प्रदेश का इस्थापना देवस का समारो आज़ित किया है बहुत सारी बाते हूं मेरे पूर्व निश्राजी सम्विधान के बारे में विस्तार से आपको बताना चाहते थे लेकिन समया भाव के कारण उनों ने सिर्फ आपसे इतना कहा कि सम्विधान को पढ़ें सम्विधान को पढ़ें लिखित सम्विधान है व्रहत सम्विधान है बहुत सारी चीज़े और एक हमने शबत ली उसमें बहुत अच्छे शब्द थे एक स्रेश्चता का बोध जबता है जब हम अपने सम्विधान की परस्तावना को पढ़ें स्रेश्चता का बोध स्रेश्चता का बोध बार बार दोहराईए इसको गर्व के साथ और लगातार पूरे साहस के साथ जीवो इस स्रेश्चता के बोध को हमसे अच्छा कोई ने आप से अच्छा कोई ने पूरी दुनिया में पर्चम लहराइए आप से और हमसे अच्छा कोई और नहों सके स्रेश्ट हो यहीं स्रेश्टता का बोट है कि समिधान लिखने वाले कौन थे किसी को याद नहीं सिर्फ एक दो नाम हम मैं से बहुत सारी लोग जानते हैं मैं कहता हूं बुलकुल आवश्ट नहीं है कि आप उनको याद रखें जिलों ने समिधान लिखा लेकिन यह उतना ही आवश्ट है कि समिधान में लिखा क्या है उसे जीओ उसे जीओ आपकी पीडिया जीएं आपके आने वाली जेनरेशन जीएं और समिधान में क्या लिखा है उसको अगर हम जीने लगेंगे तो यह स्वेश्टता का बोद हमसे कहीं बहुत दूर नहीं जाएगा आज बहुत सारे पुरुष्कारों की बात हुई नेशनल क्लीन के अफ सिटी प्रोजेक्ट के तहट आपके शहर मुरादाबाद को पूरे हिदुस्तान में नमपर एक पर जिस्थान परात हुए बंदे मातरम सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाद है खातल में है सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है वस आने पर बता दे दे तुझे ओ आसमा हम अभी से क्या बता दे दे तुझे ओ आसमा हम अभी से क्या बताए क्या हमारे दिल में है सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है खेच चिलाई है ये सबको कात्न होने दिल में आशिकों का आद जमकत पूचए का दिल में है सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखे आज गरतंत्र दिवस के अफसर पर सारे नगरनिगम परिवार की तरफ से बहुत उत्साफ पूरवक उलास पूरवक इस राश्वी पर्व को आयुजित किया गया है इस अफसर पर जहां हमारे टीम के जो कर्मचारी गण है उनको अच्छा कारी करने वालों को सम्मानित किया गया है वहीं विभिन स्कूली बच्चों को नगरनिगम मुरादाबाद और स्मार्ट सिटी मुरादाबाद की तरफ से ब्रैंड एमबेस्डर निव्ट किया गया है मैं कर्तंत दिवस के अफसर पर सभी शेहरवासियों को बढ़ाई देता हूँ और ये उमीद करता हूँ कि आने वाले समय में मुरादाबाद और नई उचाईयों को चुब़ेगा अन्यवाद सर्प्रतम तो इस रास्टी पर्व के अफसर पर आप सभी को हार्दिक सुबकामनाया बढ़ाईयां समस्देश के साथ में आज हमने करतंदिवस मनाया है नगनियम परवार ने बहुती भविता उत्सा के साथ और इतने अधिक कर्मचारियों की संख्या में आज मनाया है आप देख पा रहे हैं इस अफसर पर हमने कुछ अन्य प्रोग्राम भी की है जैसे कंबल वित्रन का प्रोग्राम हमने किया उत्कास कार करने वाले कर्मचारियों को सम्मारत करने का कार हमने किया हम ने यहीं बताया कि बिगध महाँ में नगानिगम ने क्या कार किया है उसके बारे बताया। और बहुत उल्लास के साथ मैं हम सभी ने गर्टा दिवस बलाया है। आप सभी के बहुत बशक्ताम ने बधाई है। आज 74 वे गरतंतुर दिवस की मैं सभी महानगर वासियों को पिरदेश वासियों को देश वासियों को बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा आज ही के दिन 26 जनवरी 1950 को हमारा संबिधान हमें मिला था जिसके अधीन हम कार्णे करते हैं और इतना मजबूत और पुखता संबिधान जो पूरी दुनिया का सबसे बड़ा संबिधान है वो हमारे भारत का संबिधान है अगर इस संबिधान में कहीं कोई लचक होती तो जिसकी लाठी मजबूत होती हो भैस ले जाता मैं संबिधान के रचेता डाक्टर बियार अम्बेटकर जी और उनकी पूरी टीम को जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसे कई सदस्य थे मैं उनको आपके इस मेडिया चैनल के माध्याम से नमन करता हूँ और उन अमर शहीदों को भी नमन करता हूँ जिनकी कुर्बानियों की बदॉलाद जिन्होंने अपनी जान की आहूती दे कर हमें ये आजादी दी और आज हम ये 74 वांगरतंतर दीवाज आजादी के साथ अपने संबिधान के साथ मना रहे हैं जैहिन जै भारत धन्यवाद